साथियो, स्वागत है आपका आपके अपनी जिवनसार चानल में आज के वीडियो का सब्जेक्ट है स्यूलिंग पर कौन सी वस्तु चड़ाए तो हमें क्या फल मिलता है तो बने रही है मेरे साथ वीडियो के आखरी तब शिव शंकर जी की पुजा करने से जन्मों जन्मों के पापो का नाश होता है मनोंचित फल मिलता है देव के देव महादेव सबसे जल्दी प्रसंद होने वाले देव में से है भगवान सीव के शिवलिंग रूप में उस परमपिता परमाद परमेश्वर की भी भक्तिव सोता ही हो जाती है जो सर्वशक्तिमान है जो इस ब्रह्मान्ड के पालन करता है तो अब हम जानते हैं कि शिवलिंग पर क्या चड़ाया जाए और हमें उसके क्या फल मिलते है पक्ष्मी का निवास होता है शिवलिंग पर काले सफेद तिल चड़ाने से जम्म जम्मांतर के पापो का नाश होता है तिल का हवन करने से कस्ट दूर होते हैं और भगवान भोलेनात इससे अत्यंत प्रसंद होते हैं शिवलिंग पर जो चड़ाने से सुखों में वुद्धी होती है शिवलिंग पर गेहु चड़ाने से संतान की प्राप्ती होती है मन चाही संतान आपको मिलती है शिवलिंग पर हरेमुं चड़ाने से सुख की प्राप्ती होती है समुरुद्धी आएगी आपके जीवन में जी पर्म अर्थ तथा मोक्ष की प्राप्ति होती है। शिवलिंग का अरहर के पत्तों से अगर आप सिंगार करते हैं तो इससे सुक्षांती वैभो आपको मिलता है। सिवलिंग पर नारियल, बेल पत्र, शम्मी पत्र, गंध, पुष्प आप चाहते हैं तो कई जन्मों के पापों का नाश होता है। समस्त सुखों की प्राप्ति होती है आपको। सिवलिंग पर अगर आप चंदन का तीलग करते हैं तो समाज में मान सनमान आपको मिलता है और यश की प्राप्ति होती है सिवलिंग पर गंगा जल अरपित करने से भोग और मोक्ष दोनों की प्राप्ति होती है ऐसा भक्त सदैवो भूले नात की छत्रचाया में रहता है भगवान सिवकी अराधना से जीवन के हर कस्ट दूर होने लगते हैं देव के देव महादेव की भक्ती से सभी पापों से मुक्ति मिलती है ओम नमश्वार इस मंत्र का जब करते हुए ये सारी चीजे अगर आप अरपित करते हैं तो आपकी मनोकामनाए आपकी इच्छाओ की पूर्थी होती है जीवन में निरंतर प्रगति होती है क्योंकि बाबा भुले नात सबसे जल्दी प्रसन्द हो जाते है साथियो वीडियो और वीडियो की जानकरी आपको कैसी लगी तो कॉमेंट करके बताए और फ्रेंड्स फैमिली को शेयर करे इस वीडियो को चानल को सब्सक्राइब करे और बेल आइकन प्रेस करे ताकि आने वाली महत्वपुर्ण जानकरिया आपको मिलती रहे प्रेशि रावट सेक्श ओपिनी जानकर प्रेस कमा थासरी से सक्वार्यच काराय विड़ी से अऐच करेत लिचानकर प्रेस कि अन्सेश अप्न एंढ को क्यों जांकर से रहे